नमस्कार दोस्तों, विदेश में रहने वाली महिला का पाम है और इनकी एज 37 इयर्स हो चुकी है। इन्होंने कंसंट्रेशन कंसंट्रेशन करने के लिए career growth, marriage life, health और किड्स फ्यूचर। किड्स का फ्यूचर आपके हाथों से पता नहीं चलेगा, वो उनकी तकदीर वो ही लिखा कर लाए रहते, उनके हाथ जब रीड करते हैं तो ही उनकी स्थिति पता चलती है। हाँ, आपके जीवन के जो जो उतार चढ़ाव है वो सारे मैं बताने की कोशिश करूँगा और बाकी के प्रश्न अपने आप ही सब कुछ शामिल हो जाएगा, एनालिसिस में कवर हो जाते। जब किसी व्यक्ति के हाथ में धनुषाकार रेखा हो या सीधी रेखा हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पाम पूरा स्क्वायरिश है। ऐसे लोग मेहनती होते हैं और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते हैं। इनको रेगिस्तान में भी भेज दो तो वहाँ से भी मीठा पानी निकाल के लाएंगे, इतने मेहनती होते ये लोग। फर्स्ट फैलेंज नुकीला थोड़ा सा कम है तो इधर उधर ध्यान जाता होगा। सेकंड फैलेंज अच्छा है, लॉजिक के साथ तथ्यों के साथ अपनी बात रख पाते होंगे और एक महिला के हिसाब से यह अंगूठा मांसल है, यानी पैडिंग वाला है, तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति होता है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेते हैं। और ये उंगली लगभग सेम ही है। जब आपकी छोटी उंगली हटके चले तो ऐसे लोगों की जो सोचने की सोचने का जो तरीका होता है वो डिफरेंट होता है, आप और हमारे जैसा नहीं होता। ये लोग डिफरेंट डिफरेंट वे में सोचते हैं और कभी-कभी तो इतनी अलग बात बता देते हैं कि हम आश्चर्यचकित होते हैं कि व्यक्ति इतना डिफरेंट कैसे सोच पाता है। और ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच नहीं रही है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, इन सारी चीज़ों में कहीं ना कहीं थोड़े से कमज़ोर ज़रूर होंगे। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। हाँ, जब किसी भी महिला का पाम, या पुरुष हो, पर महिलाओं को ज़्यादा पेन देता है, ये jupiter mount अगर आपका शनि पर्वत की ओर आ जाता है, ये दोनों के बीच का पार्ट है, और यहाँ पर अगर आपको उभार दिखे या बहुत ज़्यादा उभार jupiter mount में हो और यहाँ पर कम हो, तो ऐसे लोगों को पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं रहती है। मैं इसका उपाय दे दूंगा इनको, कहीं ना कहीं थोड़ा तो रिलैक्स होगा आपको।
दूसरा, किसी भी महिला के हाथ में जब rahu rekha काटती है तो पुरुष बाहर जाकर भी अपनी नेगेटिविटी निकाल सकता है, पर महिलाएँ बाहर नेगेटिविटी नहीं निकालती, वो घर के मेंबरों पर निकालती है, चाहे उनके संतान हो चाहे हस्बैंड हो। तो ये दोनों माइनस पॉइंट होते हैं। उस समय अगर ऐसा jupiter mount है तो विकराल रूप लेता है घर में। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। यहाँ पर कंटिन्यू चलने वाली लाइन है और बुध पर्वत भी काफ़ी उन्नत है और बहुत सारी लाइन है, तो दो चार भाषा के जानकार होते हैं, सुंदरता मिलती है, वाणी अच्छी होती है इनकी और बिजनेस सेंस भी अच्छा खासा पाया जाता है। काफ़ी अच्छा बुध पर्वत है इनका। यहाँ पर देखें तो बहुत बढ़िया फेम वाली साइन है इनके हाथ में, तो जीवन में फेम तो मिलेगी। यहाँ पर एक फिश साइन है इनके हाथ में, तो ऐसे लोगों को जीवन में पैसा आते रहता है। एक ये है और एक और है, ये यहाँ पर, और इसके बाजू में भी, पास में भी एक छोटी सी है। तो इस वजह से इनके जीवन में उन्नति तो बनी रहेगी। और मुझे कहीं ना कहीं स्क्वायर साइन भी नज़र आ रही है। ये जनरली इनका या इनके हस्बैंड का सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, यानी ये स्क्वायर साइन ज़्यादातर सॉफ्टवेयर वालों के हाथ में या इंपोर्ट एक्सपोर्टर के हाथ में पाई जाती है। ये मल्टी सिटी का काम करवाती है और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह रहते हैं ये लोग, यानी आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में तो बल्ले बल्ले है, सब कुछ अच्छा ही है। और ऐसे स्क्वायर साइन और दिख रहे, और कोई साइन तो नज़र नहीं आ रही मुझे। ये भी स्क्वायर ही है। हंड्रेड परसेंट इनके जीवन में या तो इनका या इनके हस्बैंड का इंटरनेशनल लेवल का काम हो गई।
यहाँ पर थोड़ा सा भी उभार हो तो व्यक्ति को सुबह उठने में अच्छा नहीं लगता, आनंद नहीं आता और उसके बाद व्यक्ति एक्टिव रहता है। पर इनके जो फोटोग्राफ के हिसाब से तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इनका शनि पर्वत भी उभार वाला है। नहीं, ये फोटो में नहीं है, नहीं है, उभार वाला नहीं है। कंटिन्यू चलने वाली फेट लाइन है। मैं फेट लाइन पर आऊँगा तब विस्तार से इसकी चर्चा करेंगे। बाकी है बुढ़ापे में कंटिन्यू लाइन है तो बुढ़ापे तक इनके जीवन में इनकम आती रहेगी। jupiter mount का मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये जब लाइनें होती है तो व्यक्ति मल्टीपल इनकम के स्रोत क्रिएट होते हैं। धार्मिकता, सेवा भाव और palmistry, astrology, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। और जुपिटर बहुत ज़्यादा बड़ा है तो ऐसे लोग थोड़ा सा तो मोटापा रहता है, खाने के शौकीन होते हैं, किसी की सुनने की आदत नहीं होती, सुनाने की आदत होती है। ये एक माइनस पॉइंट होता है, पर स्टेटस अच्छा मिलता है इनको। अंदरूनी मंगल भी व्यवस्थित है तो शारीरिक ऊर्जा व्यवस्थित होगी इनके जीवन में। भारी मंगल और ज़्यादा अच्छा है, तो जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। ये जो लाइन है ये कभी ना कभी कोर्ट और पुलिस स्टेशन के दर्शन करवाती है। चंद्र पर्वत पर देखे तो एक क्रॉस दिख रहा है। ये क्रॉस व्यक्ति को नेगेटिव फीलिंग देता है जीवन भर। डर लगता है, आज मैं जहाँ पर हूँ उससे नीचे गिर गई तो इस तरह की डर की फीलिंग ऐसे लोगों को मिलती है। और देखिए इनके फॉरेन सेटलमेंट की लाइन बहुत बारीक लाइन है, यहाँ से निकली और ये अप टू एक धागे जैसी लाइन है, ये भी व्यक्ति को फॉरेन सेटल कराती है। ये बहुत रेयर में होती है, पर ये भी एक योग है फॉरेन सेटलमेंट का। लाइन भी चंद्र पर्वत पर जा रही है तो ये भी एक इंडिकेशन है। और सन माउंट पर जाने वाली तरफ जाने वाली लाइन भी, ये इतने सारे इंडिकेशन इनके हाथ में, और ये फॉल विदेश में ही है। और ये जो रेखा होती है ये व्यक्ति को यात्राएं ज़्यादा करवाती है।
ये फोर्क बनता है वो। अब इनका चंद्र पर्वत बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत अच्छे परचेसर होंगे। पानी अच्छा लगता होगा, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती, निर्णय शक्ति अच्छी होती है। और ज़्यादातर फॉरेन में रहने वाले लोगों के चंद्र पर्वत आपको अच्छे ही मिलेंगे ज़्यादातर। और नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। इस हाथ में मनी ट्रायंगल तो नहीं है, पर जनरली फिश साइन वालों को मनी ट्रायंगल ना भी हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। शुक्र पर्वत इस तरह का उभार हो तो व्यक्ति बहुत अच्छे कपड़े पहनता है, लग्जरियस लाइफ का शौकीन होता है, गर्मी पसंद नहीं आती और कई लोगों को पसीना भी खूब आता है, पर यह सबके साथ लागू नहीं होता। पर बहुत अच्छा शुक्र पर्वत है। अब इनकी हृदय रेखा को देखें तो पूरी जुपिटर से घुमाव ले रही है। जब इस तरह की हृदय रेखा हो तो व्यक्ति थोड़ा सा भावुक तो होता है, भावनाओं में निर्णय तो लेता है, ये तो एक माइनस पॉइंट होता है। पर ये लोग बहुत अच्छे स्वभाव के होते हैं, सबका भला करना, पर लोग इनका यूज भी लेते, ये भी एक हकीकत देखी है मैंने। पर देवदूत तरह का माइंड होता है इनका, सबका साथ लेकर चलना इनके स्वभाव में होता है। और एक लाइन जुपिटर की ओर जा रही है, ये व्यक्ति को चार लाभ देती है, पॉलिटिकल, सरकारी, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। और चौथा लाभ जो भी कार्य करते हैं बड़े स्तर का करता है व्यक्ति। और हृदय रेखा उत्तम है, कोई प्रॉब्लम नहीं। और एक दो फ्लैट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। माइंड लाइन के दोनों के बीच में गैप, ये जब गैप होता है तो व्यक्ति जिद्दी होता है, किसी के कंट्रोल में काम करना पसंद ही नहीं आता, मन के राजा होते ये लोग। पर परिवार को ज़रूरत पड़ी तो सबसे पहले ये लोग आके खड़े रहते और जैसे परिवार की ज़रूरत मिटी वहाँ से निकल जाएंगे। और ये सीधी चलकर आगे जा रही है और यहाँ आकर ये घुमाव ले रही है। तो लगभग एज वर्तमान से ही, यानी एक आध दो साल के अंदर ही ये धार्मिकता इनमें बढ़ती जाएगी और चालीस चालीस आते आते काफ़ी धार्मिक बन जाएंगे। दूसरा, जब माइंड नीचे की तरफ जाते हैं तो ये लोग धार्मिकता के साथ साथ इनको कोई ना कोई ईश्वरीय शक्ति साथ में चलती है, ऐसा एहसास भी होता है। बाहर वालों के लिए उत्तम होते पर घर में किसी एक मेंबर को ज़्यादा बोल बोल करते, ये भी एक माइनस पॉइंट पाया जाता है। सपने ज़्यादा आते और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी अभी आपके सपने आने बढ़ जाएंगे।
और इमेजिनेशन पावर काफ़ी पावरफुल होता है। अब इनकी जीवन रेखा पर देखें तो इस लाइन ने इनके जीवन में शादी कराई। उसके बाद भी मुझे कट, छोटे-छोटे कट दिखाई दे रहे और यहाँ पर लगभग दो तीन साल के अंदर कोई नियर एंड डियरर की भी डेथ हुई होगी, अगर ये लाइन नीचे जाती होगी तो। और ये कंटिन्यू शादी के बाद भी छोटी-छोटी रेखाओं ने काटा है। ये लगभग दो ढाई या तीन साल काट रही है। उसके बाद एक बड़ी राहु रेखा आई, ये एज ट्वेंटी नाइन के आसपास, इसी के आसपास बाद में नियर एंड डियरर की डेथ भी शो हो रही है। और उसके बाद बहुत सारे ऑफशूट है, तो बहुत रफ्तार भी मिली होगी इनको जीवन में इकतीस के आसपास से। फिर एक राहु रेखा आई एज ऑफ थर्टी फोर या थर्टी फाइव, और इसके आसपास भी एक नियर एंड डियरर की डेथ की लाइन है। उसके बाद अभी वर्तमान में ये राहु रेखा चल रही है थर्टी सिक्स थर्टी सेवन, और इन्हीं राहु रेखाओं के कारण जीवन डिस्टर्ब होता है। उसके बाद चालीस के आसपास यानी फोर्टी के आसपास एक ऑफशूट है, तो कोई ना कोई बेनिफिट भी मिलेगी इनको। फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स में एक राहु रेखा काट रही है, एक छोटी सी फोर्टी एट में भी काट रही है, वो बहुत छोटी है। उसके बाद फिफ्टी वन में एक बहुत बड़ा ऑफशूट है इनके हाथ में, फिफ्टी वन या फिफ्टी टू। उसके बाद फिफ्टी फोर, फिफ्टी सेवन, सिक्सटी और सिक्सटी फोर, इतने ऑफशूट इनके हाथ में ऑलरेडी है। यानी बुढ़ापा इनका काफ़ी उत्तम रहने वाला है और जीवन रेखा उत्तम तरीके से चल रही है। और हेल्थ का इन्होंने प्रश्न पूछा, ऐसी कोई मेजर तकलीफ मुझे दिखाई नहीं दे रही है, केवल यहाँ पर थोड़ी सी लाइन मोटी है। ये एज लगभग होगी आपकी तैंतीस के आसपास से, नहीं ये, ये राहु रेखा तैंतीस की नहीं थी, ये राहु रेखा थी फोर्टी फाइव, यानी ये फोर्टी थ्री से लेकर फोर्टी एट तक थोड़ी सी मोटी लाइन है, तो थोड़ा सा मोटापा देगी। और उसके बाद यहाँ से थो वापस आप दुबले पड़ोगे और यहाँ से ये जो पचास से लेकर फिर थोड़ा सा और मोटापा आएगा। बहुत ज़्यादा तकलीफ वाला तकलीफ वाली जीवन रेखा नहीं है और इतनी भी फैल नहीं रही है कि बहुत ज़्यादा मोटे हो जाओगे, थोड़ा सा वजन बढ़ेगा। अब इनका जो फेट लाइन का फोटो है, मैंने काफ़ी रिक्वेस्ट की इस तरह से लीजिए, इस पर ये उस वस्तु को समझ नहीं पाए। तो अब इस फेट लाइन को समझने के लिए इसी का सहारा लेते, इस कलर फोटो का ही सहारा लेते। अब जब यहाँ पर देखें तो यहाँ पर फैली हुई लाइन दिख रही है अप टू थर्टी सिक्स तक, इंक ज़्यादा गई हुई है, पर उसमें कट भी लगे है, एक थर्टी थ्री के आसपास कट लगा है, थर्टी वन, थर्टी टू के आसपास, और एक थर्टी फाइव के आसपास कट लगा है। यहाँ से एक लाइन निकली और यहाँ पर थोड़ी सी इंक ज़्यादा है, थर्टी नाइन पर कट लग रहा है इनको, और थोड़ा सा इंक ज़्यादा है अप टू यहाँ तक। ये पीरियड होगा फोर्टी वन तक। ये इतने पीरियड में भी कम ग्रोथ मिलेगा जैसे यहाँ पर था। फिर इनको ग्रोथ मिलेगा और एक कट ये फोर्टी वन का भी आ रहा है, पर कोई बहुत बड़ा कट नहीं है, ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद इनको ग्रोथ मिलेगी और फिर वापस यहाँ अप टू फोर्टी एट से लेकर फिफ्टी टू तक इनको थोड़ी सी कम ग्रोथ मिलेगी और उसके बाद कोई प्रॉब्लम ही नहीं, ये इन्वेस्टमेंट कराएगी ये लाइन फिफ्टी थ्री के आसपास और बहुत सारी जगह से इनकम के स्रोत क्रिएट होंगे। तो जो जो उतार चढ़ाव मुझे इनके हाथ में दिखे, हाँ इनकी फेट लाइन का जैसा चाहिए था सेटिस्फेक्शन वाला फोटो वो हाथ में आया नहीं। अब उनका ये फोटोग्राफ भी देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर भी इतना स्ट्रांगनेस नहीं है, ये कट के बाद यहाँ तक लाइन इतनी अच्छी नहीं है, फिर यहाँ पर वापस बिगड़ रही है और उसके बाद नॉन स्टॉप ऊपर तक जा रही है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।